अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम bilal है और आप लोग हमेशा की तरह देख रहे हैं ट्रेंडिंग वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। जी दोस्तों, आप लोगों का अपना चैनल। आज मैं आपको उस शख्स के बारे में बताऊंगा जो 35 लाख रुपए में अपनी हेयर कटिंग करवाता है। जी दोस्तों, Brunei का sultan 20 बिलियन डॉलर्स का मालिक है। Brunei एक छोटा सा मुल्क है, यूँ कहें कि दुबई से थोड़ा सा ही बड़ा है। इस पूरे मुल्क की आबादी 4,28,000 अफराद पर मुश्तमिल है, लेकिन Brunei की कौम दुनिया की सबसे ज़्यादा अमीर तरीन कौम समझी जाती है और इसकी वजह है तेल के ज़ख़ायर। और इसी वजह से hassanal bolkiah, जो कि Brunei के sultan के नाम से जाना जाता है, आज 20 अरब डॉलर का अकेला मालिक है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि sultan अपना पैसा किन किन अय्याशियों के ऊपर ख़र्च करता है। Most expensive haircut. Hassanal Bolkiah Brunei के sultan के साथ साथ Brunei का prime minister, minister of defence, minister of finance, Brunei की शाही फ़ौज का सुप्रीम कमांडर और Brunei पुलिस का इंस्पेक्टर जनरल भी है। इतने ज़्यादा ओहदे रखने वाला शख्स किसी मामूली हेयर ड्रेसर से अपना हेयर कट करवाने से तो रहा। इसी वजह से हर महीने का हेयर कट करने के लिए यूके का मशहूर व मारूफ हेयर स्टाइलिश किन मोडेस्टो लंदन से Brunei फर्स्ट क्लास में सफ़र करके आता है। 2 दिन Brunei के 7 स्टार होटल में रहता है और sultan की हेयर ड्रेसिंग करके इसी शान व शौकत से वापस लंदन रवाना हो जाता है। इस शाही हेयर ड्रेसिंग पर 21,000 डॉलर का खर्च आता है, यानी कि 35 लाख रुपए। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पैलेस। इस मुल्क में अगर कोई सबसे बड़ा रहायशी महल है तो वो है Brunei के sultan का, और ये दावा किया है Guinness book of world record ने। 17 मंजिलों के इस महल में 1788 रूम्स, 257 बाथरूम्स, एक मस्जिद, 5 स्विमिंग पूल, 110 गाड़ियों का गैराज, एक बैंक्वेट हॉल और 18 लिफ्ट्स हैं। और पूरे महल को रोशन करने के लिए 51,000 लाइट बल्ब्स लगाए गए हैं। ये महल 1984 में 1.4 बिलियन डॉलर्स में बनाया गया, जिसकी कीमत आज के वक्त के मुताबिक 5 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा लगाई जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा है। फ्लाइंग पैलेस, ये नाम दिया गया है Brunei के sultan के एयरबस ए थ्री फोर्टी को, यानी कि उड़ने वाला महल। इस पूरे हवाई जहाज़ में आरामदेह फर्नीचर तो है ही है, उसके अलावा 100% सिल्क प्योर कारपेट और वाशरूम में 24 कैरेट गोल्ड के लगे हुए वाश बेसन भी हैं। जी बिल्कुल, इस एयरबस की कीमत 233 मिलियन डॉलर है। ये जहाज़ sultan का दूसरा घर माना जाता है और इसके साथ साथ hassanal bolkiah के पास 2 बोइंग तैयारे और 2 एस्कॉर्सी एस सेवनटीन हेलीकॉप्टर भी हैं और इनके अंदर भी sultan ने दिल खोल कर ख़र्चा किया हुआ है।
म्यूज़िक लव उन्नीस सौ छियानवे में sultan ने अपनी पचासवीं सालगिरह पर माइकल जैक्सन को Brunei में तीन दिन तक कॉन्सर्ट करने की पेशकश की थी। आ, और जैक्सन को माइकल जैक्सन को फर्स्ट क्लास स्वीट में ठहराया गया था और सत्रह मिलियन डॉलर्स देकर रवाना किया गया, जो कि तकरीबन 280 करोड़ से ज़्यादा बनते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, sultan ने एक दफ़ा व्हिटनी ह्यूस्टन की परफॉर्मेंस देखी। इनको परफॉर्मेंस इतनी अच्छी लगी कि sultan ने व्हिटनी को एक ब्लैंक चेक ही थमा दिया और अपनी मर्ज़ी से रकम लिखने को कहा। व्हिटनी ने इस चेक के ज़रिए सात मिलियन डॉलर्स की रकम अपने नाम करवाई, जो कि उस वक्त के हिसाब से बहुत ज़्यादा है। Sports lover Hassanal Bolkiah sports के बहुत शौकीन हैं, ख़ासकर पोलो के। इनके पास पोलो खेलने के लिए अच्छी ब्रीड के 200 पोनीज़ हैं, जो इनकी प्राइवेट प्रॉपर्टी में एयर कंडीशन हॉल के अंदर रखी गई हैं। sultan अपने साथ खेलने के लिए अर्जेंटीना से पोलो प्लेयर्स को बुलवाता है, इनको मुआवजे की रकम भी दी जाती है और इनका भारी भरकम खर्च भी sultan अपनी जेब से अदा करता है। Brunei का sultan अपने छोटे भाई से बहुत प्यार करता है, जिसका नाम प्रिंस जाफरी है। प्रिंस जाफरी वो वाहिद इंसान है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करने की वजह से मशहूर है। प्रिंस जाफरी ने 10 साल तक रोज़ाना सात लाख सैंतालीस हज़ार डॉलर्स खर्च किए। एक दिन में सात लाख सैंतालीस हज़ार डॉलर का खर्चा, और वो भी पूरे दस साल तक, मतलब एक दिन में 126 करोड़ का खर्चा। ये पैसा प्रिंस जाफरी अपनी अय्याशियों पे खर्च करते थे। Brunei में ये कानून है कि लोग शाही ख़ानदान के ख़र्चों और उनकी lifestyle पर कोई बात नहीं कर सकते, बिल्कुल भी अलाउ नहीं है उनको। लेकिन आखिरकार प्रिंस जाफरी को one fourteen point eight billion dollars Brunei के ख़जाने को वापस करने पड़े, जिसके लिए इनको अपनी 500 प्रॉपर्टीज़, 2500 गाड़ियाँ, 9 एयरक्राफ्ट्स और 5 यॉट्स बेचनी पड़ी। 5000 प्लस cars. वो कौन सा अरबपति है जिसके पास गाड़ियाँ ना हों? Hassanal bolkiah के पास अपनी ज़ाती पाँच हज़ार से ज़्यादा गाड़ियाँ हैं। sultan वो वाहिद इंसान है जिसके पास दुनिया की सबसे ज़्यादा लग्जरी गाड़ियाँ हैं और ये दावा किया है world Guinness of world record ने, जिनके मुताबिक sultan के पास तो सिर्फ 500 से ज़ायद रोज़ रॉयस गाड़ियाँ ही हैं। sultan की cars कलेक्शन का गैराज नहीं है, बल्कि ये सौ एकड़ पर मुश्तमिल पूरा एक सेटअप लगा हुआ है जिसमें दुनिया जहाँ की महंगी से महंगी गाड़ी है। मसलन पोर्शे, लैम्बोर्गिनी, जगुआर और फरारी जैसी गाड़ियों से ये गैराज भरा हुआ है। Guinness book of world record के मुताबिक इन cars की मालियत जो कि एक अप्रॉक्सीमेटली लगाई गई है वो है फोर बिलियन डॉलर्स, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो जी जनाब, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आई आई होगी। अगर अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you.